नमस्ते, आप सबका वेलकम है Simran Ki Rasoi में। आज इस वीडियो में मैं आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ सांभर। अब आप कहेंगे ये तो मुझे बनाना आता है, पर ये सांभर है पर बिना दाल के सांभर है, ये आपने कभी नहीं खाया होगा। अब देखो, कभी-कभी ऐसा होता है कि महीने के आखिरी दिन राशन ख़त्म हो जाता है, तो अब राशन ख़त्म हो गया है, दालें भी ज़रूर ख़त्म हुई होगी, लेके तो आप आने ही वाले हो घर पर, पर उस दिन का क्या करें, तो बिना दाल के सांभर बना सकते हो। गैस को ऑन करके कढ़ाई रख देनी है, एक चम्मच तेल डाल देना है। जैसे ही तेल गर्म हो जाए तो इसके अंदर दो प्याज छील कर मोटे टुकड़ों में कटे हुए, चार से पाँच कड़ी पत्ते, दो हरी मिर्ची टुकड़ों में कटी हुई, एक टमाटर टुकड़ों में कटा हुआ। बस इन सबको आपको अच्छे से भूनना है लगभग एक से दो मिनट के लिए। उसके बाद इसके अंदर आपको डालना है दालिया। ये आधा कप दालिया मैंने डाल दिए हैं, ये सभी के घर पर होते हैं या मार्केट के में आसानी से मिल जाते हैं। ये दालिया डालने के बाद इसे आपको अच्छे से भूनना है लगभग चार से पाँच मिनट के लिए। अब इसमें आपको भूनते समय ये ध्यान रखना है कि ये जो दालिया है ना, इसे आपको जलाना नहीं है, लगातार चलाते जाना, कंटिन्यूसली मिलाते जाना और कुछ इस तरह से हो जाए ना हल्के सुनहरे, तो बस इन सारी भुनी हुई चीज़ों को आपको एक मिक्सर जार के अंदर डाल देना है और बस इसे ढककर आपको पीस लेना है। यहाँ पर आप देख सकते हैं मैंने इसे पीस लिया और ये कुछ इस तरह से है दरदरा, तो इसके अंदर आधा गिलास पानी डाल देंगे और इसे फिर से ढककर हम अच्छे से पीस लेंगे। तो देख सकते हैं इस तरह से मैंने अच्छे से पीस लिया है। अब वही कढ़ाई में आपको डाल देना है एक चम्मच भरकर तेल। जैसे ही तेल गर्म हो जाए तो इसके अंदर हम सबसे पहले डालेंगे चौथाई चम्मच राई, चौथाई चम्मच जीरा, चुटकी भर हींग और इसी के साथ ना मैं इसके अंदर डाल रही हूँ एक बारीक कटा हुआ प्याज और छः से सात कड़ी पत्ते। हल्का सा एक से दो मिनट तक भून लीजिए। उसके बाद चौथाई चम्मच हल्दी पाउडर, आधी चम्मच लाल मिर्च पाउडर, अच्छे से इसे आपको मिला लेना है। मिलाने के बाद तुरंत ही जो हमने ये पीस के रखा था ना, वो इसके अंदर डाल दीजिए। इसके अंदर डालने के बाद अच्छे से आपको इसे मिलाना है, लगभग एक से दो मिनट तक ऐसे ही मिलाते जाइए। और अब आती है पानी डालने की बारी। तो यहाँ पर मैं इसके अंदर डाल रही हूँ दो ग्लास, जो स्टील के मीडियम साइज़ के ग्लास आते हैं, दो ग्लास पानी इसके अंदर डाल देना है, अच्छे से मिला लेना है। मिलाने के बाद इसके अंदर मैं डाल रही हूँ स्वाद के अनुसार नमक और इसे फिर से मिला लेंगे। अब इसे हमें खुला ही पकाना है लगभग छः से सात मिनट के लिए। बीच बीच में मिलाते रहना, इसमें अच्छा खासा उबाल आएगा, ये अच्छे से पकेगा, तब तक आपको इसे पकाना है, जैसे कि मैंने आपको कहा छः से सात मिनट के लिए। तो बस इस तरह से बीच बीच में मिलाते जाएं और इसे पका लीजिए। लगभग यहाँ पर छः से सात मिनट हो चुके हैं और ये बिना दाल के सांभर बनकर तैयार है। अब इस सांभर को आप ऐसे ही पिए सूप के तौर पर, या इडली के साथ खाएं या चावल के साथ खाएं। सच बता रही हूँ, किसी को पता नहीं चलेगा कि ये बिना दाल वाला सांभर है। इतना स्वाद वाला, इतना स्वाद वाला, आपने कभी सोचा भी नहीं होगा कि इसमें दाल नहीं डली हुई है। तो इसे ज़रूर ट्राई कीजिए। अब घर में दाल पड़ी हो तब भी इसे बनाना और नहीं हो तब भी बनाना, ठीक है। आज के लिए बस इतना ही। चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you for watching.